आज मैं आपके साथ शेर करने वाला हूँ 3 important exercises, techniques जिससे आप अपनी visualization की power को कई गुना जादा बढ़ा सकते हैं यानि बिलकुल foundation level से आप develop करके अपनी powers को बहुत higher level पे लेके जा सकते हैं जिससे आप बहुत crystal clear visualization कर सके and it is really important कि आपके पास visualization की power हो मैं आपको बता हूँ everything is created twice in this universe, first inside the mind then in the external world यानि कोई भी चीज दुनिया में दो बार create होती है, पहले आपके mind के अंदर और बार में external world में तो अगर आप अपने mind के अंदर उसको clearly create कर सकते हैं या visualize कर सकते हैं तो इसकी possibility, probability बहुत जादा होती है कि external world में भी वो चीज create हो जाए, right? तो अपनी visualization की power को enhance करने के लिए मैं three exercises आपके साथ share करने वाला हूँ The first one is bubble exercise, bubble में क्या करना है या balloon exercise से कहते हैं कि आपको एक balloon को imagine करना है और मैं आपको choice देता हूँ या recommend करता हूँ कि आप three color के balloons से शुरू करे, red, blue and green तो आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले एक balloon को imagine करने की कोशिच करनी है जब आप एक balloon को imagine कर रहे हैं तो हो सकता है कई बार वो image आपके सामने ना आए तो आपको फिर क्या करना है, आपको अपने mobile या laptop या computer के उपर जाना है और वहाँ पे balloon की image को search करना है अब क्या होगा, externally आपने balloon को देख लिया तो internal world में balloon को up create करना ज़्यादा असान है तो आपको ये balloon को up visualize करना है तो सबसे पहले आप एक red color के balloon को imagine करना शुरू करो सबसे पहले हो सकता है वो बहुत ज़्यादा clear ना हो, लेकिन बात में जैसे जैसे आपकी powers develop होंगी यानि कि red color का आप भी था कि imagine कर रहे थे, तो अब blue, then green, ऐसे आप colors change करके balloon को imagine करना शुरू करो पता है आपने क्या किया है अगर आपने ये exercise को complete किया तो आपने mind को train कर दिया कि how to visualize something with colors तो ये first step है अब balloon के साथ ही कुछ और experiments उसके बाद आपको करने है क्योंकि आपको अपने mind को train करना है कि visualization की power को कैसे develop करे या visualization की power को कैसे use करे तो अब आपको क्या करना है अब same balloon को आपको visualize करना है, imagine करना है और अपने mind की power से उसको black and white करना है that means आप अभी red color का balloon देख रहे थे, make it black and white और जब red को आप black and white करेंगे तो क्या होगा, वो किस color का देखेगा, most probably black या dark gray कोई ऐसा color आपको नजर आएगा, same यही आपको करना है green के साथ, same यही चीज़ करना है आपको blue के साथ, यानि अब आपने mind की power को, potential को develop कर लिया है बलून की exercise के साथ ही develop करनी है, अब आपको क्या करना है, आपको just यह imagine करना है, यह balloon आपके करीब आ रहा है, और आपसे दूर जा रहा है, अब आप जानते हैं, कि कोई चीज़ जब आपके करीब आती है, तो उसका size क्या होता है, बड़ा हो जाता है, और जब कोई चीज़ दूर जाती है, तो इसका size क्या हो जाता है, आपके mind के लिए वो छोटा हो जाता है, तो आपको क्या करना है, आपको इस potential को develop करना है, so imagine कि वो balloon आपके पास आ रहा है, और फिर दीरे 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 आपसे दूर जा रहा है, तो यह दोनों ही चीज़ें आपके develop हो जाहेंगी, यानि कि आप चीज़ों को near and par कर सकते हैं with the power of your visualization, अब इसके बाद एक और capability develop करनी है, वो है कि चीज़ों के size को automatically change करना है, यानि near par करना तो एक वे है, दूसरा वे है, automatically आप एक balloon के size को large होता हुआ, imagine करो, फिर छोटा होता हुआ, imagine करो, फिर large होता हुआ, imagine करो, अब आपने size को भी change करना सीख लिया है, तो आपके mind का एक और power, एक और potential develop हो गया है, that how to change the size of anything, तो आपके mind ने colors को change करना सीख लिया, उसको move करना सीख लिया, near and par, उसके size को change करना सीख लिया, और ये तीनों बहुत कमाल की powers हैं अगर आपने develop कर ली तो, अब क्या करना है, balloon के साथ balloon की exercise आपको अच्छे तरीके से आ गई, आपने इस power को develop कर लिया, कि आप कैसे visualize करे, अब next exercise पर जाना है, जब आप इसको बहुत अच्छे तरीके से करने लगे, and that is mirror, तो आपको उसमें क्या करना है, एक mirror के सामने जाना है, mirror में अपने आपको देखना है, अब आपने mirror में अपने आपको देख लिया, now you need to close your eyes, अपने आपको बंद करना है, और अब अपने mind में, जो आपने आपको देखा था, उसको imagine करना है, मैं आपको बताओं, ये बहुत ज़्यादा powerful exercise है, क्यों? क्योंकि आपके mind में आपकी खुद की self image बहुत distorted, या बहुत weak तरीके से पड शुरू करता है, that means inside से वो पहचाना शुरू करता है, that how exactly you look, आपकी आखे कैसी है, आपके बाल कैसे है, आपका चेहरा कैसा है, शायद girls के लिए जादा आसान हो, वो कई बार mirror को देख दी रहती है, anyways, तो आपको क्या करना है, ये mirror के exercise को करना है, जिससे आप खुद की self image को अच्छे तरीके से अपने mind में visualize कर सकें, क्यों, क्योंकि जब भी आप visualization करेंगे, किसी particular result के लिए, किसी particular behavior को change करने के लिए, तो उसमें आपको अपने आपको देखना होगा, तो अपने आपको कब देख पाएंगे, जब आपके घुद के mind के अंदर आपकी अपनी image हो already, त तो जो भी result आपको चाहिए, suppose आज आप पढ़ाई कर रहे हैं और आप चाहते हैं आपका result बहुत अच्छा हो, तो see yourself कि आप कैसे बहुत मेहनत से education से गुजर रहे हैं, कैसे आप पढ़ाई कर रहे हैं, कैसे आप अपने table पर बैठते हैं, कैसे आप books को पढ़ते हैं, क्या क आपके mind के पास बहुत ही अच्छे तरीके से ये चीज़ें absorb होनी शुरू हो जाएंगी, और आपका mind जिस भी चीज़ को accept कर लेता है, उसको reality पे convert करना बहुत आसान हो जाता है आपके लिए, तो यह आपको करना है, तो जो भी आपके behavior या जो भी आपके results हैं, उसको आप साथ visualize करना, imagine करना शुरू करो, और एक बार आप visuals के साथ बहुत clear हो गया न, तो उसके साथ सिर्फ दो चीज़े और add करनी है, audio and feelings, अपने appreciation को देखो, जब आपको result मिल रहा है, तो लोग आपको किस tone of voice में appreciate कर रहे हैं, आपके parents कितनी emotional tone के साथ, emotional feelings के साथ, emotions के साथ, आपक के लिए clapping करने वाल है, ये सारी चीज़ों को उसमे add करो, sounds को, और वो feelings को भी देखो, कि जो अगला ये event है, जिसको आपने visualize किया है, जब आप उसमें हो, तो how exactly you will be feeling, वो feelings कैसी होंगी, और मैं आपको बताऊं, जब आप ये सारी चीज़ों को कर रहे होंगे, तो आपका mind प आसानी से और बहुत fast तरीके से results आपकी जिन्दगी में आना शुरू होंगे, तो इस power को आपको use करना है, और अपनी visualization को इस तीन exercises से आप develop कर लेंगे, पहला balloon, दूसरा mirror और तीसरा end result जो आपको चाहिए, और फिर आप देखो आपकी जिन्दगी में कैसे miracles होते हैं, because अब आपके mind को मालूम है कि visualization को कैसे use करना है, right? So enjoy this process, enjoy this learning exercises और बहुत मजा आएगा आपको आपको आप बहुत सारे अच्छे results क्रेट करेंगे जिन्दगी में, my best wishes are with you, wish you a great life ahead, take care, bye-bye.